तो फ्रेंड्स, nasta recipe देखने के लिए आप लोग वीडियो को वॉच कीजिएगा। और यहाँ पे आप देख सकती हैं फ्रेंड्स कि कितना बढ़िया और टेस्टी सा बिल्कुल क्रिस्पी नाश्ता ये बनकर तैयार है। तो इसे बनाना बहुत ही आसान है, घर में रखे हुए सामानों से ही आप इसे बना सकती हैं। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले फ्रेंड्स, आप सभी लोगों का मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। तो यहाँ पर फ्रेंड्स हम ले लिए हैं पोहा, यानी चूड़ा भी इसे बोला जाता है। तो पोहे को जो है हम एक बर्तन में डाल देंगे, कटोरी में या बाउल में, और उसे फिर हम अच्छे से 2 से 3 पानी से साफ़ कर लेना है। बिल्कुल बढ़िया से इसको धोकर हम तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं फ्रेंड्स कि इसे हम पानी में डालकर और इसे 2 मिनट तक बस रखेंगे और इसको धो लेते हैं। 2 से 3 पानी तक धोने के बाद इसे हम साइड में रख देते हैं, तब तक आगे की तैयारी कर लेते हैं। तो ये मैंने ले लिया है फ्रेंड्स कच्चा आलू। 2 कच्चे आलू को छोटे छोटे टुकड़े में कट करके इसको हम पानी में रख दिए थे ताकि ये काला ना हो। बहुत जल्दी आलू काले हो जाते हैं, इसलिए इसको पानी में रख दिए थे। और अब हम मिक्सर जार में डालेंगे। तो यहाँ पर हम आलू को, यहाँ हम 2 आलू लिए हैं फ्रेंड्स, आप ज़्यादा या कम कर सकती हैं, जितना आपको बनाना हो उस हिसाब से आप ज़्यादा या कम कर सकती हैं। अब हम ले लिए हैं हरी मिर्च, तो 4 से 5 हरी मिर्च लिए हैं, बहुत ज़्यादा तीखा नहीं है इसलिए 5 लिए हैं। और थोड़ा सा अदरक का टुकड़ा ले लिए हैं कट करके। आप चाहे तो मिर्च को कम भी कर सकती हैं, अगर तीखा कम खाना पसंद करती हैं तो मिर्च को कम कर दीजिएगा। और ये मैंने 1 चम्मच साबुत जीरा ले लिया है। साबुत जीरा से इसका टेस्ट फ्लेवर जो है फ्रेंड्स बहुत ही अच्छा आता है। तो इसे अब हम पीस कर रेडी कर लेते हैं, बिना पानी डाले इसको पीस लेना है। तो यहाँ पर देखिए बिल्कुल बढ़िया सा पीस कर तैयार कर लिए हैं। अब इसे हम एक बर्तन में निकाल लेते हैं। देखिए बिना पानी डाले, क्योंकि आलू में पानी होता है इसलिए पानी नहीं डालना है। आगे जो हम रेसिपी बनाने वाले हैं अगर पानी डाल देंगे तो फिर ये बहुत ज़्यादा गीला हो जाएगा, इसलिए पानी बिल्कुल भी नहीं डालना है। अब इसे हम साइड कर लेते हैं और जो यहाँ पर हम पोहा को साफ़ करके रखे थे उसे ले लेते हैं और इसको भी बिल्कुल बढ़िया से इसको पीस लेना है। इसमें भी हम पानी बिल्कुल भी नहीं डालेंगे क्योंकि आलू में पानी बहुत ज़्यादा होता है। तो इसे हम पीस लेते हैं, ऐसे ही पीस कर तैयार कर लेंगे। तो अब हम आगे बनाते हैं फ्रेंड्स बहुत ही अच्छी ये नाश्ता आप बनाकर तैयार कर सकती हैं और बहुत ही कम सामानों में इसे हम बनाकर तैयार किए हैं। तो यहाँ पे डाल देते हैं 1 चम्मच हल्दी पाउडर। हल्दी बहुत ही फ़ायदेमंद होता है, कलर भी इससे अच्छा आता है। यहाँ पे मैंने डाल दिया है काली मिर्च पाउडर। तो काली मिर्च पाउडर डाले हैं, आप चाहे तो कूट कर भी डाल सकती हैं। और ये मैंने नमक डाल दिया, टेस्ट अनुसार नमक डाल दिए हैं, आप अपने स्वाद अनुसार नमक डाल दीजिएगा। और अब हम यहाँ पर ले लिए हैं 1 चम्मच गरम मसाला। तो गरम मसाला थोड़ा सा डाले हैं, इससे जो है बिल्कुल चटपटा हमारा नाश्ता बनकर रेडी होगा। और अब जो यहाँ पर पोहा को मैंने पीस के रखा था ना, इसको भी डाल लेना है इसमें। तो सारे पोहा को निकाल लेते हैं और अब इसे पोहा को निकालने के बाद बिल्कुल अच्छे से इसको मिक्स कर लेना है। तो यहाँ पर हम इसे अच्छे से बिल्कुल मिला लेंगे चम्मच से। ये देखिए बिल्कुल बढ़िया सा इतना क्रिस्पी ये नाश्ता बनेगा फ्रेंड्स। आप इसे चाय पर या फिर चटनी के साथ आप इंजॉय कर सकती हैं। बहुत ही बढ़िया ये नाश्ता बनकर तैयार होगा। तो यहाँ पर हम चम्मच से मिलाते हुए इसको बिल्कुल बढ़िया सा इसे मिला लेना है, ताकि जो ये मसाले हमने डाला हुआ है ये मसाले अच्छे से मिल जाए। तो यहाँ पे आप देख सकती हैं बिल्कुल बढ़िया सा ये हो चुका है, मिला लिए हैं। और अब हम आगे आपको दिखाते हैं। तो यहाँ पर हम लिए हैं फ्रेंड्स थोड़ा सा 1 कटोरी के लगभग आटा लिए हैं। जो गेहूं का आटा होता है ना, वही आटा है जिससे हम रोटी बनाते हैं। तो यहाँ पर पूरा आटा नहीं डाले हैं, थोड़ा सा पहले आधा डाले हैं। आधा आटा को डालकर इसे हम अच्छे से मिला लेंगे। आप फ्रेंड्स आटे की जगह चाहे तो मैदा का भी इस्तेमाल कर सकती हैं या फिर बेसन भी डाल सकती हैं, जो आपको पसंद हो उसे डाल सकती हैं। तो हम यहाँ पे आटा ही डाले हैं, बिल्कुल हेल्दी नाश्ता बना रहे हैं। तो ये देखिए हमारा हो गया। अब हम हाथों में थोड़ा सा लगा लेंगे ऑयल, इससे क्या होगा, चिपकेगा नहीं और बहुत ही बढ़िया सा ये बन जाएगा। तो यहाँ पर अब हम उस हाथों में जो ऑयल लगाए थे उसे उसी में लगा लेते हैं। जो मैंने डो बना के रखा है उसमें भी लगा लेंगे और उसको थोड़ा सा बड़ा साइज लेंगे, जैसे हम पकौड़ा वगैरह बनाते हैं ना, उससे थोड़ा सा बड़ा बड़ा बनाएंगे। तो ये देखिए बिल्कुल थोड़ा सा बड़ा लिए हैं ताकि देखने में भी टेस्टी लगे, बिल्कुल बढ़िया लगेगा देखकर ही इसका। तो इसी तरीके से हम सभी को बना लेते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं ऐसे ही सभी को बनाकर रेडी कर लेते हैं। तो यहाँ पे फ्रेंड्स हम सभी को बना चुके हैं और अब आ जाते हैं गैस के पास। तो यहाँ पे फ्रेंड्स गैस को मैंने पहले से ही ऑन करके तेल रख दिया था गर्म होने के लिए, तो तेल हमारा गर्म है। अब इसे हम एक एक करके डाल देते हैं फ्राई करने के लिए। तो फ्रेंड्स, आप सभी लोगों से को याद दिला दें कि अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं या फिर अभी तक आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और आप सभी लोगों से फ्रेंड्स छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को आप लोग फुल वॉच किया करें, फुल वॉच करके ही देखा करें वीडियो। और जब आप लोगों को टाइम हो तभी देखा करें मेरे वीडियो को, ताकि आप लोग फुल वॉच कर सके। और फ्रेंड्स, लाइक करना बिल्कुल भी नहीं भूला करें, लाइक ज़रूर कर दिया करें। आप लोगों को अगर रेसिपी अच्छी लगती है तो एक लाइक ज़रूर किया करें फ्रेंड्स। तो यहाँ पर जो है अब ये देखिए इसे हम पलट लेते हैं, बिल्कुल एक एक करके ऐसे हम पलट लेंगे। बहुत ही आसान है फ्रेंड्स ये नाश्ता बनाने में। आप बच्चों के टिफ़िन में भी दे सकती हैं या फिर आप सुबह के नाश्ते में या शाम को चाय पे भी बना सकती हैं। ये इतना बढ़िया बनकर तैयार हो जाएगा। और बनाने में भी आपने देखा कोई भी ज़्यादा सामान की ज़रूरत नहीं है, बस घर में रखे हुए सामानों से ही इसे आप तैयार कर सकती हैं। झटपट स्नैक्स बना सकती हैं। बच्चों को भूख लगी हो तो इसे आप बना कर दे सकती हैं। ये बिल्कुल झटपट बनने वाला है और जितना आसान है बनाना फ्रेंड्स, खाने में उतना ही टेस्टी ये बनकर तैयार होने वाला है। तो आप देख सकती हैं कि देखकर ही आपको पता लग रहा होगा कि ये कितना बढ़िया और क्रिस्पी नाश्ता बिल्कुल बनके रेडी हुआ है। तो ये देखिए सभी को मैंने पलट लिया है चारों तरफ से। बिल्कुल इसको सेक लेंगे। गैस का फ्लेम लो रखेंगे, हाई नहीं करेंगे, क्योंकि अगर हाई कर देंगे तो ये ऊपर से जल जाएंगे और अंदर से कच्चा रह जाएंगे। तो यहाँ पे मेरा हो चुका है फ्रेंड्स, ये देख सकती हैं। प्लेट में हम एक एक करके सभी नाश्ते को निकाल लेते हैं। ये देखिए बिल्कुल बढ़िया देखने से लग रहा है कि जैसे टिक्की आपने बनाया हो आलू का, वैसे लग रहा है, लेकिन ये बहुत ही बढ़िया है। इसे जिसे भी आप खिलाइएगा ना फ्रेंड्स, कोई यकीन नहीं करेगा कि आपने इतने कम सामानों में और इतना बढ़िया सा ये नाश्ता झटपट बनाकर तैयार कर दी हैं। तो देखिए कितना बढ़िया सा ये बनकर तैयार हो गया है और बहुत ही कम सामान में इसे हम बनाकर यहाँ तैयार किए हैं। इसे आप बना के गर्मा गर्म चाय के साथ, तो ये देखिए हम आपको दिखा रहे हैं, बिल्कुल कुरकुरापन, बहुत ही क्रिस्पी ये नाश्ता बना है फ्रेंड्स। बहुत ही मतलब यकीन मानिए सच में बहुत ही टेस्टी बना था। जब मैंने बनाया तो मुझे भी यकीन नहीं हुआ ये इतना जल्दी और इतना टेस्टी बनकर हमारा नाश्ता तैयार है। तो यहाँ पर हम एक आपको तोड़ के दिखाते हैं फ्रेंड्स, बिल्कुल ये गरम है, थोड़ा सा अभी निकाले हैं तो बिल्कुल गरम गरम है, इसलिए थोड़ा सा दिक्कत हो रही है तोड़ने में, तो हम आपको तोड़ के दिखा रहे हैं। तो ये देखिए यहाँ पर जो है मैंने तोड़ के आपको दिखा देख सकती हैं, अंदर से बिल्कुल कलरफुल और बहुत ही बढ़िया सा क्रिस्पी सा ये नाश्ता मेरा बन के रेडी हो गया है। बिल्कुल 5 मिनट में आप इसे बनाकर रेडी कर सकती हैं, इतना आसान है ये नाश्ता। तो इसे बनाइए और गर्मा गर्म आप चाय के साथ या फिर हरी चटनी के साथ सर्व कीजिए। Thanks for watching, bye bye.